नमस्कार स्टूडेंट्स आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है आज हम पांचवा मोडल पेपर करने वाले हैं अपने सामाजिक विज्ञान का उसमें आपका समय धाई घंटा होगा और जो पूर्णांख होंगे वो आपके 80 माक्स का अपना पेपर आने वाला ह प्रिक्षार्थियों के लिए कुछ निर्देश दिये हुए होंगे इस तरीके से हम क्योंकि चार मोडल पेपर पहले हल कर चुके हैं तो इसमें निर्देश पर अपन नहीं पढ़ेंगे सीधे अपन परसनों की योड़ चलेंगे ताकि अपने समय का सदूप योग हमें कर स खंड अपना ए होगा जिसमें इस तरीके के वस्तुनिस्ट परसन आएंगे पहले तो नीचे देगे परसनों में से सही विकल्प का चैन करें आप आराम से पेपर को पड़ें फिर उसमें से जो परसन है उसको पड़ें भारती इतिहास के परमुख स्रोत क्या है सरकारी दस् संघर्स में जोदपूर का उत्राधीकारी संघर्स हुआ था उसमें राम सिंग और बक्त सिंग के मद्दे हुआ था ये बै उप्सन अपना सही हो जाएगा जनसंख्या घनत्व का क्या तात्परी है परती वर्ग किलोमेटर में रहने वाले लोगों की संख्या जनसंख्या गनत्व कहलाती है तो वसे भी आपसे पूछ लिया जाएगे जनसंख्या घनत्व क्या है तो परती वर्ग किलोमेटर में जो लोग रहते हैं उनकी संख्या जनसंख्या गनत्व कहलाती है राजस्थान का अधिकांसर रेल परिवन भारत के किस रेलवे मंडल में समलित है तो ये आपके मंडल दिये हुए हैं तो इसमें से कौन सा मंडल अपना होगा तो इसके लिए जैपूर जो मंडल है वो एक बड़ा मंडल है जैपूर रेलवे मंडल और उज्राजस्थान का अधिकान से रेलवे भाग है वो इसी मंडल में आ जाता है लोगों को सोशन से बचाने के लिए सरकार क्या कर सकती है तो इसमें से आप ओप्षन को पढ़ें और नोट करें कि कानून बना सकती है सरकार सोशन से बचाने के लिए सतत विकास लक्से में कितने लक्से निर्धारित की हुए है तो इसमें से आप देखेंगे की सत्रा जो लक्से हैं वो सतत्त विकास के लक्से तैकिये हुई हैं खंड बै होगा और खंड बै में अपने इस तरीके का एक मिलान वाला परसन है अपने सामने होगा निम्नको सुमेलित के जी चोरा चोरी कांड 1922 में हुआ था जिसकी बाद गांधी जी ने ऐसे युगांद निस्तगित कर दिया था तो चोरा चोरी को हम 1922 से मिलाएंगे वरली विद्रो क्या था महत्मा गांधी तो महत्मा गांधी ने क्या क्या था और इवी रामा स्वामिनाय करने क्या क्या था तो वरली विद्रो हुआ था वरली विद्रो को हम महाराष्ट से मिलाएंगे क्योंकि महाराष्ट में हुआ था माहत्मा गांधी अंग्रेजी सिक्ष्या के विरुद्ध थे और एवी रामा स्वामी नाई करने स्वाभी मान अंदोलन चलाया था तो इस तरीके से हम ये जो जगए अपने को दीवी होगी अग्जाम में इस तरीके का पेपर आएगा आपका अग्जाम में और ये जो जगए होगी इसमें आपको ये मिलान करते हुए अच्छे से लिखना है सविधान उन आदर्स को सुत्र बद करता है यानि सविधान में वो आदर्स सामिल होते हैं जिनकी आधार पे नागरिक अपने देश को अपनी इच्छा और सपनों के अंसार रचते हैं या चलाते हैं नगर निगम का अध्यक्स महापोर कहलाता है, तो किसका अध्यक्स महापोर कहलाता है, नगर निगम का, कभी कभी प्राकर्तिक पदार्थ तब संसादन बन जाते हैं, जब उनका मूल रूप बदल दिया जाता है, प्रोध्योगी की की एक मानव निर्मित संसादन है, प्रोध नेक्स्ट अपना परसन है कि आदिवासियों की भासाओं ने बांगला जैसे मुख्य धारा की भारती भासाओं को गहरे और तोर पे प्रभावित किया है, उसमें संथाली बोलने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है. जनम और मर्तियु जनसंख्या परिवर्तन के प्राकर्ति के कारण हैं, एक देश के जनम दर और मर्तियु दर के बीच की अंतर को प्राकर्ति के वर्धी दर कहते हैं, खंड से होगा आपना और खंड से में आपके इस तरीके के परसन होंगे. उनमें उत्तर देना, आपको पहली इंगलिस फैक्ट्री यानि कार खाना की स्थापना कब और कहां की गी थी, तो पहली जो इंगलिस फैक्ट्री थी, उसकी स्थापना 1691 में हुगली नदी की किनारे, जो कि पस्चमी बंगाल में है, हुगली नदी, पस्चमी बंगाल में ह गुली नदी के किनारे की गी थी पहली फैक्टरी की स्थाबना, साल कौन सी थी शोड़ा सो इक्यान, सोग्रम संगमा द्वारा विद्रो कब और कहा हुआ, तो सोग्रम संग्रम संगमा थे, उनकी द्वारा विद्रो 1906 में असम में हुआ था, प्राचे वाद के दो घोर बताईए तो भारत में रंगीन फूल पतियों वाले छोटे छापे के कपड़े को छींट का गया था उस समय और अभी छींट जो सब्द है वो यूज किया जाता है ये आकर सक फूल पति वाला बारी के रेसे वाला कपड़ा होता था और इसकी जो कीमत होती थी वो सस्ती होती कम कीमत वाला कपड़ा अच्छा कपड़ा होता था जिस पिर फूल पति बनी होती थी तो उसको क्या कहते थे छींट इसाई धर्म अपनाने वालों की हित की रक्षय के लिए अंग्रेजों ने क्या किया था तो ऐसे भारती जिनों ने इसाई धर्म सविकार कर लिया था उसक वोड की खेती की जाने वाले कुछ छेत्रों के नाम लिखने जैसे उत्री इटली, दक्षणी फ्रांस, जर्मनी और ब्रीटेन के कुछ हिस्षे थे जहां वोड की खेती की जाती थे लोह और एलोह खनीज में अंतर बताना है तो लोह और एलोह खनीज में जब हम अंतर करेंगे तो निम्न अंतर हो जाता है इसमें जिन धात्वी के खनीज़ों में लोही की मात्रा पाई जाती है उसे कहते हैं लोह खनीज और लोह आयस के इसका उदारन है और इनका रंग है वो बूरा होता है और इस बात वो द्योग में इसका प्रियूग किया जाता है खनीज धातू का अंस इसमें पाया जाता है फिर हम कहें कि अगर जिस वो खनीज जिसमें धातू का अंसर नहीं पाया जाता है एलोह है धातू कहलाता है जिसमें लोह धातू की मात्रा है वो नहीं पाया जाती है उसे कहते हैं एलोह खनीज निर्वाह कर्शी और गहन कर्शी में क्या अंतर है तो निर्वाह कर्शी जीवन निर्वाह के लिए फसलों का उत्पादन करना जीवन निर्वाह वाली कर्शी में आता है जीवन निर्वाह वाली कर्शी यानि सिर्फ जीवन निर्वाह जीवन में खाने के लिए जो फसल है वो हो जाए सिर्फ जीवन निर्वाह के लिए उत्पादन किया जाता है दिकांसकारी आथिों से ही कर लिए जाते हैं प्रमप्रागत तरीके से कर लिए जाते हैं पुन्जी क्याव सेकता भी इसमें कम होती है तकनीक का उप्योग भी इसमें कम होता है गहन कर्शी की जब बात करें तो अधिकान्सकार ये मशीनों द्वारा उत्तर पुंजी और सरम की इसमें कमी होती है उच्च तकनीक का प्रियोग होता है और इसमें कई फसलें बोई जाती है इसमें कई पुरकार की फसलें बोई जाती है तो उत्पादन है वो भी अधिक होता है आकार के अधार पे उत्ध्योगों का वर्गी करण करें तो आकार के अधार पे जब उत्ध्योगों का वर्गी करण करेंगे तो जैसे लगू उत्ध्योग है ब्रद उद्योग है तो लगूद योग में पुंजी के आउशिक्ता कम होगे और सर्मीक भी कम लगेंगे उत्पादन की मात्रा भी इसमें कम होगे और तकनीक का प्रियोग भी कमी किया जाएगा बड़े उद्योगों की बात करें लगूद योगों की पहले उदारन देख लेते हैं जैसे रेसम बुनना खादे प्रसस करन करना ये उदारन दे सकते हैं दो रेसम की बुनाई और खादे प्रसस करना बड़े उद्योगों की बात करें इन उद्योगों में अधीक पुंजी लगेगी अधिक सर्मिक लगेगी तक्नीक की आवशेक्ता भी अधिक होगी और उत्पादन भी बड़ी मात्रा में होगा जैसे इस पात उद्योग ओटो मोबाइल उद्योग आदे राजथान में चलने वाली स्वास्ते समंदि दो योजना इहुनका नाम लिखना जैसे आसा स योगिनी स्वास्ते के छेतर में चल रही है और मुख्य मंत्री निशूलक दवा एंव जांच योजना महत्तोपून योजना राज्थान सरकार द्वारा बुनकरों को किस रूप में साहिता की जाती है तो राज्थान सरकार बुनकरों की साहिता के लिए विक्री कर में छोड़ दे देती है और विक्री केंदरों की स्थापना करके भी उनकी साहिता करती है ब्याज अनुदान यानि सस्ती दर पे ब्याज रिण देना और उनमे अनुदान दे देना राश्थान की चितर कला की किनी तीन सहलियों के नाम लिखने हैं तो जेपूर सहली, किसंगड सहली और कोटा सहली तीन सहलियां राज्थान के मैदानी भागों में जनसंख्या गनत्व अधीक क्यों है क्या कारण है कि राज्थान में मैदानी भागों में जनसंख्या गनत्व अधीक है यानि लोग ज्यादा रहना पसंद करते हैं तो ऐसा कारण है कि मैदानी भागों में अनुकुल परिस्तितियां होती ह लोगों के रहने के लिए जैसे समतल मैदान होगा वहां पानी की उपलब्धता भी होती अप्जाओ जमीन होती है परिवaint के बैच्छे सादन होते है उध्योगों की भी सुगमता रहती है रोजगार की भी सादन होते है और देश की राजधानी का भी नजदीक होना ये करते हैं कुछ महिला शिक्ष्या का समर्थन करते हैं तो कुछ उसका विरोध करते हैं यह की धर्म के अंदर दो दरश्टी कौन होगे न्याय पालिका के कारिये इसमें दो धर्मों की बात कर सकते हैं आप जैसे हिंदू धर्म के कुछ लोग जाती पर्था का विरोध करेंगे मुसलिम धर्म में कुछ लोग महिला शिक्षा का समर्थन कर देंगे तो कुछ उसका विरोध कर देंगे तो आप दो धर्मों का दरश्टी कोण आप दे सकते हैं न्याई पालिका के कारी संसेप में बताने तो विवादू का निप्टारा करना न्याई पालिका का कारी है और न्याई के समिक्षिया करना और कानून की रक्षिया करना मोलिक अदिकारों की रक्षिया करना ये भी न्याई पालिका के कारी हैं। सरोच न्याले ने सुभास कुमार बना में बिहार राज्य जो कि मुकदमा उन्नी सो इक्याण में का है में क्या निर्णे दिया थ। तो इस मुकदमे में सरोच न्याले ने निर्णे दिया कि आनो 26 की तहत जीवन के मोलिक अधिकार में परदूशन मुक्त हवा, हवा सुध हो, उसमें परदूशन ना हो, पानी का अधिकार, ये दो अधिकार तै कर दिये गए थे, कि ये जीवन जीने के लिए विक्ति के लिए आव सेक हैं, इसलिए ये जो अधिकार है, ये मोलिक अधिकार है, जन सुईधाय, मोहिया कराने की जिम्मेदारी सरकार की होनी चाहिए, क्यूंकि सरकार ही उनने सस्ती दर पे और समता मुलक ढंग से उपलब्द करा सकते हैं, जन सुईधाय, ए लोग पिर ये कानून कौन से होते हैं लोग पिर ये जो कानून होते हैं वे कानून जो लोगों को पसंद ना हो तथा सरकार की नियत भी उनको बनाते समय साफ न हो तो लोग उनकी आलोचना करते हैं और इस परकार के कानून ए लोग पिर ये कानून कहलाते राज्य सभा के प्रमुकारी ये लिखें तो राज्य सभा कानून बनाने का प्रस्ताव रख सकते हैं राज्य सभा लोग सभाद्वार अपारित कानूनों के समिक्षिया कर सकते हैं और उसमें संसोधन भी कर सकते हैं तो ये राज्य सभा के कारी हैं मानचितर में हम बर जैसे उदयपूर, बरतपूर और विकानेर यहां पे है यह विकानेर है बरतपूर राजस्थान का सबसे पुर्वी जिला दोलपूर के पास बरतपूर है उदयपूर यह भराववा है यह उदयपूर है रास्थान में 1877 की क्रांती के किनी तीन कारणों का विवेचन कीजिए और अथ्वा में है 1877 की क्रांती के ऐसाफल दागे परमुखे कारण तो इसमें हम 1897 की करांटी हुई क्यूं? उसके कारण देखेंगे। फिर करांटी तो हुई लेकिन ऐसल क्यूं होगी? ये भी देखेंगे। त्राजस्तन के 1897 की क्रांटी होने का परमुक कारण था वो था बृतिस canJean का राज्यूं के आंतरिक मामलों में हस्तसेब करना था वो राजाओं का जो सासन था उसके आंतरिक मामलों में हस्तसेप कर रही थी British Company का राजियों के आर्थिक मामलों में भी हस्तसेप किया जा रहा था समान्त के हालत, समान्त जो लोग थे उनकी हालत भी खराब हो गई थी क्योंकि सामंत लोगों का मानना था कि उनकी जो ये हालत होई है वो ब्रिटिस कंपनी के कारण होई है तो 1857 की क्रांती ऐस सफल क्यों हो गई तो 1857 की ऐस सफलता के कारण भी हम देखेंगे कि राजाओं का सहयोग नहीं मिलना भी इसका प्रमुक कारण था राजा मिलजुल कर नहीं लड़ रहे थे इंग्रेजी सरकार से क्रांती निर्धाई समय से पहले ही शुरू हो गई थी ये भी प्रमुक कारण था क्रांती की शुरुआत कुछ सिमिती स्थानों पे ही हुई राजस्थान की हर जगे पे क्रांती नहीं ही हुई कुछ से सिमिती स्थानों पे हुई, कोटा, बरतपूर, नसिराबाद और धोलपूर, टोंक, आदिमी विद्रो अलग-लग समय में शुरू हुए, नेतरतव भी नहीं था, राजथान के करांती कारियों में प्रसपर ताल मेल का भी अबाव था, ये भी प्रमुक कारण था, करांती कारियों के पास साधन भी नहीं थे, जैसे अंग्रेजी सरकार के पास साधन थे, वसे करांती कारियों के पास साधन नहीं थे, ता मारवाड, म देवाड और जेपूर आदी के सासकों ने तांता टोपे जो कि भारत के एक प्रमुकरांतिकारी थे उनका किसी प्रकार से सहयोग नहीं किया था। जांच करने वाले पुलिस अधिकारी को पोसाग का ध्यान रखना है। जो भी मेमो होता है यानि जो भी उसके नियम होते हैं उसका पूरा पालन होना चाहिए। गिर्वदार किये गए वेक्ति को अपने किसी समंधिया दोस्त या प्रीचित को जानकारी देने का भी पुरा मोका उसको दिया जाना चाहिए। गिर्वदार वेक्ति को समय इस्थान और हिरासत के बारे में पूरी जानकारी दी जानी चाहिए। भुमी को महत्वपूर्ण संसादन क्यों माना जाता है। भुमी निमनीकरण के कोई दो कारण बताईए। तो भुमी एक परमोख प्राकर्तिक संसादन है। अधिकान सुत्पादंत आर्थी किरें भुमी पे ही होती है। भुमी का उप्योग विभिन सरकार कारियों के लिए करती है। जैसे करशी करना, वानीकी करना, खनन करना, आवास यानि रहने के लिए मकान बनाना, निर्मान करना, आवास का निर्मान करना, सडक निर्मान करना, उध्योग लगाना, आधि जमीन पे ही होते हैं। यानि भूमी लोगों के जीवन के लिए आजिवीका का सबसे महतोपूर प्राकरतिक्शन सादन है। भारत के उभिन भागों में ऐसा यूग अंदोलन ने किस किस तरह के रूप ग्रहन किये, लोग गांधी जी के बारे में क्या समझते थे, तो ऐसा यूग अंदोलन की बात हो रही है, जो जन्वरी उनिसों किस में सुरू हुआ था, गांधी जी के ऐसा यूग अंदोलन के आव पूरा जस्वे मांग को के विरूद अहिंसक तरीके से अंदोलन चलाया था वहीं आंदर परदेश ताता मिरनाडू के बीतर के जो भाग थे उनमें सराब की दुकानों के विरूद अंदोलन चल रहा था आंदर परदेश के गंटूर जिले में आदिवासियों ने वन सत्याग रह किया था सिंद और बंगाल के में खिलाफत ऐसा योग गठबंदन ने राष्ट्री आंदोलन को मजबूती परदान की थी असम के चाय बागानों में मजदूर आंदोलन कर रहे थी तो उनका तरीका था वो लग था इस तरीके से गंधी जीद ने जो आंदोलन शुरू तो यह ती महत्वपूर परसन का अपना यह मोडल पेपर था पांचवा मोडल पेपर इसमें पांच मोडल पेपर आपको करवाए जा चुकें मिलते हैं एक स्टोर महत्वपूर टोपिक के साथ तब तक थैंक्स